पाली पढ़ना सीखो भाग तीन जो पहले एक और दो भाग हैं उसमें आपने सबसे पहले बुद्ध को नमश्कार करना सीखा पाली में नमो तस भगवतो अरहतो सम्मासं बुद्धस तीन बार उसके बाद में आपने तीन सरन सीखी जो बुद्धन सरनं गच्चामी धंवंग सरनं गच्चामी संगं सरनं गच्चामी और इस तीन सरन के बाद में आप सीखेंगे आज पढ़ना पाच सील वह सिर्फ पाली को पढ़ना सिखाया जा रहा है थोड़ा थोड़ा अर्थ मैं बता देता हूँ मगर आपको अगर पूरा अर्थ इसका समझना है तो और भी वीडियो बहुत सारी है जैसे पंच सील जो आप सीखेंगे उस पंच सील की विस्तित जानकारी ब्रहत जानकारी बहुत जादा जानकारी अलग अलग सीलों की सील में वीडियो में दिये हुए है वो आप Team 22 के चैनल को सबस्क्राइब करकर उस पर देख सकते हैं क्योंकि पाली को पढ़ना जादा मुस्किल है नहीं मगर देखने में लगता है कि पाली बड़ी कठिन है जो आज की हिंदी है और जो मराठी है या जो गुजराती है या जो पंजावी है या जो तमिल है या जो भी भासाएं भारत में चलती है वो सभी पाली ही के रूप है पाली से ही विक्सित हुई है पाली ही उनको कह सकते हैं आप अगर चाहें तो हिंदी की जगे कर पाली लिखवा देंगे तो वहाँ एकी बात होगा क्योंकि जो भारत में भासाइं बोली जा रही है तो सारी प्राचीन और प्राकरतिक भासा हैं जो बोली जा रही है और उनी भासाओं को बहुत जादा पहले कौसली या मगदी या सोकी या धम की भासा या बुद्ध की भासा या पाली आज के समय में कहकर पहचाना चाता है और लेटेस्ट में आप उसको हिंदी कहकर भी जान सकते हैं हिंदी में कुछ जो सद हैं वो बहारी सद मिले गए हैं जो बहार की भासा के आए हुए हैं अगर उन भासाओं के सद्दों को आप निकाल देंगे तो वो खाली पाली बचती है ठीक ऐसे जैसे अगर 20 में 4 जोड़ दें तो 24 होता है और अगर 24 में से 4 घटा दें तो 20 फिर रह जाता है ऐसे ही पाली में कुछ सब्द जोड़ दिये तो वो हिंदी हो गई और उन सद्दो को उन सब्दों को अगर निकाल देंगे तो वो फिर द्वारा से वही प्रानी पाली प्राकर्तिक नैच्रल पक्ती भासा हो जाएगी पक्ती मतलब नैच्रल तो यहां मेरे सासाथ आप बोलेंगे जो पाच सील है उनको सीखेंगे यह बच्चों को खास्ट और से प्रक्टि में दोस्तों को बताएं के देखो हम पाली पढ़ना सीख रहे हैं पाणा ती पाता वेर्मनी सिखा पदं समाधियामी यह पहला सील है सील करम से चलते हैं आप बिना करम के भी याद रख सकते हैं सीलों पर कोई फरक नहीं पड़ता मगर सब के साथ अगर गाएंगे तो करम स पाणा ती पाता पाण जो है उसको पराण बोला गया है बाद में और पाणा ती पाता का मतलब है उसका पतन करना तो पाणा ती सब्दा आते हैं तो इसको हम बोलेंगे सिख्खा वारे तो वही होता है जो सिख्षा होता है जिसको सीखते हैं जिससे पंजाब के इंदर जो सारे सिख्ख हैं उनको सिख्खा एक तरह से कह सकते हैं क्योंकि पराणी भासा पंजाब में तो बहुत जयदा चलती है, हरियाना पंजाब में तो पूरा पाली भरा पड़ा है, तो सिख्ष वही है, जो वो सिक्ख सब्दय यानि जो सीखे हुए are, उन्हीं को सिख्खा बोलते हैं, दूसरा आता है अदिन दाना एदिन दाना इसको ऐसे पढ़ेंगे एदिन दाना वेर मनी सिख्खा पदं समाध यामी यह दूसरा सील हो गया तीसरा है कामेसू कामेसू मिच्छा चारा यानि जो मिच्छा है और जो आचरण है उसका एक सथ उपनाया गया है मिच्छा आचरण है वैसे तो इसको बुला जाता है मिच्छा चारा कामेसु मिच्छा चारा मिच्छा माने होता है मिध्या यानि जूटा और कामेसु है कि जो काम में रत रहता है जो काम वासनाओं में हैं पांच तरह की काम वासनाओं होती हैं लगबग छे तरह की एक खाने की वासना है एक सुनने की वासना है एक सूनेंगी वासना है एक काया के सरीर की वासना है एक आँखों से देखने की वासना है और इन पांचों वासनाओं से मिलके जो मन में वासना बनती है वो छटी वासना होती है तो सारी वासनाओं के लिए बोला गया है कामेसू मिच्छा चारा वेर मनी, सिखा पदं, समाधियामी चोथा सील है चोथा सील सबसे आसान है मूसा वादा आपने जोड़ना है बस मूसा वादा मतलब है जो जूट बोलते हैं यानि वाद माने होता है वाद करना बात करना तो मूसा वादा जैसे होता है आप कहते हैं बुद्धवाद है या मिर्करवाद है या निकि उस तरह का जो विचार पूरा आता है वो जूट नहीं होना चाहिए तो मुसा वादा वेर मनी सिख्धा पदंग समाद यामी और आखिर में है सुरा मेर्य मज पमादट ठाना सुरा तो वही होगी जो बड़ी फेमस है सुरा जो पेड़ है उसका नाम भी है सुरा मेर्य मज मजज वो होता है जो मद हो जाता है ना मद निसेद उसको मजज बोला है पाली के अंदर पुराना वो मजजी है उसको बाद में मद किया गया और मेरे होता है जो नसीले पधारत होते हैं और सुरा जो परड़ पधारत होते हैं नसीले सुरा मेरे मजज पमादिठाना, पमाद का मतलब है परमाद, डिठाना, डिठाना का मतलब होता है इस्थान, पमादिठाना, वेर मनी, सिक्खा, पदंग, समाद या मी, ये पांचो सील इस्पिटार से हो गए हैं, इन पांचो सीलो को आप आराम से अपने आप बोलिए, उन्हें अपनी भासा म रिकॉर्ड कीजिए वीडियो बनाईए या आडियो बनाईए और खुद उनको सुनिए कि वो आप में कितने अच्छे बोले हैं कितने नहीं और उनको बाकाइदा गागा कर बोलिए कैसे पाणा तिपाता वेर्मनी सिक्खा पदं समादयामी अदिन्दाना वेर्मनी सिक्खा पदं समादयामी कामे सुमिच्छा चारा वेर्मनी सिक्खा पदं समादयामी मुसा वादा वेर्मनी सिक्खा पदं समादयामी सुरा मेरे मज्य पमादच्टाना वेर्मनी सिक्खा पदं समादयामी आप एक लाख तरह से गा सकते हैं किसी भी जो पंसील है या कोई भी धंपद है या कोई भी पाली का जो लिखा हुआ पद है जब आप पाली पढ़ें उसको याद करें तो उसको गुंगना सकते हैं किसी भी गाने की पैरोडी पे किसीवी गाने में या जो धोन आप त्यार कर सकते हैं उस पर गा सकते हैं थोड़ा अभिहास करें बच्चे तो स्मैक्सपरट होते हैं अपना वीडियो बना-बना के इसका खेल खेलें और सब को भीजने के देखो मैंने इसको ऐसे गाया है और मैंने इसको ऐसे गया है, इसको मैंने ऐसे गया है जो बड़े लोग हैं, वो अपनी बच्चों को इसका अभ्यास कराएं उससे उनको याद करने में आसानी आएगी यह बहुत तरह से गया जा सकता है जैसे मैं आपको एक तरह से और इसको गाके दिखाता हूँ आप जितनी भी तरह से चाहें उसको किसी भी एक्षेंट में गा सकते हैं मल्यालम में तमिल में पंजावी में पंजावी में भी का सकते हैं पंजावी में आप गाना चाहें तो पंजावी एक्षेंट अगर आता है उस में गाएंगे तो यह और भी खुशत लगेगा जितने भी दुनिया में जितने भी भासों में लोग हैं चाहे कोरिया में हैं चाहे चीन में हैं या जापान में हैं या अमरीका में हैं ते लाउस में हैं या थाइलेंड में हैं या स्री लंका में हैं सबका एक्जेंट अलग होता है सबका बोलने का तरीका अलग होता है आप देखेंगे तो आप ताजुब करेंगे कि सभी बोलते यही हैं और सबका अलग अलग तरीके से आप अपना तरीका इजाद कीजिए और उसको बोलिए बड़ा मज़ा आएगा और आप इसी बात-बात में इसको सीख भी जाएंगे धन्यवाद आप सभी से यह निविदन है कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए जिए आप इसको अपना मान के चलाए क्योंकि धम्ض का है, हम जो बताते हैं भगवान बुद्र का है, या महा पुर्ष्णो का है, उन्हीं की बात को सल्भासा में बताते हैं, हमारा स्रु वितना राइट है असके हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद गच्छामी बतंशरनं गच्छामी धन्यवाद धंधं शरनं गच्छामे संधं शरनं गच्छामे भुतं शरनं